जय हिंद दोस्तों, यूपीएसआई मेडिकल से रिलेटेड एक लेटर जारी हुआ है। उसमें लेटर आया है आठ नवंबर को, आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें बताया गया है कि दस दिन के अंदर जिनके भी नहीं हुए हैं उनको कराया जाए। मतलब बहुत तेज़ी से काम चल रहा है मेडिकल को लेकर। इस वीडियो में आपको लास्ट में ये भी बताऊंगा कितने लोग अनफिट हुए हैं और training कब से आपको हो सकती है उसके बारे में जो अपडेट आया है उसके बारे में बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम राजेश सिंह है, मैं यूपी police में Sub Inspector पोस्ट पे हूँ। मेडिकल चल रहा है, वो एलआईयू, पुलिस वेरिफिकेशन, ये सब चीज़ें प्रक्रिया चल रही है। और अब तक जिनका भी मेडिकल हो चुका है, जितने लोगों का, वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि इनका लेटर में लिखा है कि 10 दिन के अंदर इनका जो भी प्रक्रिया है उसको कराया जाए, जिसमें से 8,232 लोगों का मेडिकल हो चुका है अब तक। ठीक है, जिसमें से सफल कैंडिडेट जो हैं 7,851 लड़के जो है सफल हो चुके हैं। मतलब समझ रहे हैं आप, इतने लोग पास हो चुके हैं मेडिकल में। ठीक है, और इसमें से कितने लोग छठे हैं और कितने लोग training में जाएंगे, कितने लोग हो सकते हैं, वो एक्सपेक्टेड मैं आपको बता रहा हूँ। एक सौ चौंतीस लोगों का जो मंडल में मेडिकल री मेडिकल बच गया है, वो कौन-कौन से मंडल में बचे हुए हैं देख रहे होंगे आप लेटर। मेडिकल, अ, मेरठ में, आगरा का, मुरादाबाद का और आजमगढ़ का, इन जिलों के री मेडिकल बच गए हैं। मतलब ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट खत्म हो गया, क्योंकि साढ़े नौ हज़ार के आसपास वैकेंसी थी, हज़ार से ऊपर के मेडिकल हो चुके हैं। तो बहुत जल्दी मेडिकल खत्म होने वाला है। ठीक है, जिसमें से आपको तीन सौ इक्यासी लोग अगर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो पता चलेगा कि इक्यासी लोग अब तक बाहर हो चुके हैं। तो लमसम लमसम उम्मीद है कि आपकी जो, अ, टोटल कैंडिडेट training पे जा सकते हैं वो साढ़े आठ और नौ के बीच में ही रहेगा। समझ रहे हैं, साढ़े आठ और नौ के बीच में ही इतने लोग कैंडिडेट training में जा सकते हैं। बाकी ट्रेनिंग सेंटर कौन कौन से हैं, क्या क्या हैं, उसके रिलेटेड मैंने आई बटन पे दे रहा हूँ, लिंक पे भी डाल दूंगा, आप वो वीडियो देख सकते हैं। Training पे क्या सामान ले जा सकते हैं, मतलब training की प्लेलिस्ट आप जाके देखोगे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। तो जरूर उस वीडियो को देखिए, आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल बनाया हूँ मैं। ठीक है, यूपी Job profile से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है। अब बताते हैं आपको कि training, training जो होगी आपकी कब तक जा सकते हैं। एक मैंने एक्सपेक्टेड आपको मेरा वीडियो जाकर देखिएगा, training में मैंने पहले ही बोला था इस साल आप training में नहीं जाओगे, बहुत कम उम्मीद है भाई। टाइम, कुछ लोग बोल रहे हैं सर मेरा डीवी वेरिफिकेशन हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो भाई वो चीज़ प्रोसेस होती है, लेकिन बाकी चीज़ों में भी टाइम लगता है, सरकार इतना जल्दी नहीं करती है। वो आप जहाँ तक उम्मीद है कि पंद्रह जनवरी के बाद ही आप, या जनवरी मैंने बोला था जनवरी और फरवरी, उसी में आप training में जा सकते हो। तो उम्मीद अभी भी वही है नाइन्टी परसेंट कि जनवरी में ही आपकी training स्टार्ट होगी। ठंडी में होगी, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, आप लोग के लिए ये एडवांटेज है कि आप लोग की, अ, training ठंडी में हो रही है। और पंद्रह जनवरी के बाद अब एक क्वेश्चन आता है लोगों का, सर मैं training पे लेट जाऊंगा तो क्या होगा? ठीक है भाई, training पे अगर आप लेट जाते हो किसी वर्ष, अ, किसी प्रॉब्लम, मैंने एक और वीडियो बनाया है training से पहले अगर आपको कोई चोट वोट लग जाती है तो वो जाके वीडियो आप देख लीजिए, आपको समझ में आएगा कि अगर आप training से, अ, लेट जाते हो तो आपको हफ्ता दस दिन दो चार दिन लेट होते हो तो वो कोई दिक्कत नहीं है, वो आप जब आपकी पासिंग आउट होगी पूरे बैच की तो उसके साथ करा दिया जाता है। बट अगर आप training पे पंद्रह दिन से ज़्यादा लेट हो जाते हो तो भाई आपकी training बढ़ जाएगी, आपकी training वन मंथ बढ़ जाती है। अगर आप एक महीना लेट होते हो तो और बढ़ जाती है, ठीक है, क्योंकि जो दरोगा की training है वो बारह महीने की होती है, तो बारह महीना जो आपके टारगेट है वो तो पूरा किया ही जाता है। अब आप लेट आए हो तो आपकी जिम्मेदारी है, इसमें तो training का कोई गलती नहीं है, वो तो बाकी सारे लड़के आ गए हैं। तो इसलिए अगर आप हफ्ता दो चार दिन दस दिन पाँच दिन अगर लेट होते हो तो उसमें इतनी घबराने की कोई बात नहीं है, वो आपके उसी बैच के थ्रू जितने लड़के हैं, मान लिया आपके training सेंटर पर चार सौ एक हज़ार लड़के हैं तो उनके साथ ही आपका training हो जाएगा। बट अगर आप लेट होते हो तो आपकी जिम्मेदारी है। इसीलिए बोला जा रहा है कि आप सतर्क रहिए, ठीक है, चीज़ें अपनी संभाल के रखिए, अपने आप को संभाल के रखिए। और क्या क्या सामान ले जाना है वो मैंने video बनाया है, आप देख सकते तक जो है छः हज़ार से ऊपर साढ़े छः हज़ार के आसपास लोगों का चरित्र सत्यापन हो चुका है। तो जिनके जिनके पुलिस वेरिफिकेशन या फिर एल आई वेरिफिकेशन नहीं हुए हैं तो वो लोग घबराएं ना भाई, सबका हो रहा है। और अब जो लेटर निकला है इसकी वजह से उम्मीद है कि दस दिन के अंदर सभी का वेरिफिकेशन हो जाएगा। मेरे पास बहुत लोग मैसेज कर रहे थे, कमेंट भी आ रहा था कि सर मेरा वेरिफिकेशन हो गया है। बहुत अच्छी बात है भाई, बहुत खुशी मिल रही है कि आप लोग पुलिस विभाग में आए और जुड़ रहे हो पुलिस विभाग से। और बहुत अच्छी नौकरी है, Job profile से रिलेटेड मैंने video डाला है, वो ज़रूर जाके देखो, आपको बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। उस video को प्यार करो तो आप लोग को सेकंड पार्ट भी देखने को बहुत जल्द मिलेगा, ठीक है। तो आप ही लोग के लिए video बनाता हूँ, तो चैनल को subscribe कर लो, लाइक कर लो, सपोर्ट कर लो भाई मेरे। अब मैं आपको बताता हूँ कि कितने लड़के, कितने लोग भाई पास हो गए हो, जितने लोग training पे जा रहे हैं, जितने लोग का वेरिफिकेशन है उसके लिए ऑल the best, उनके लिए सल्यूट है, ठीक है, कि आपने बहुत मेहनत करके बहुत वो करके। लेकिन एक ही और चीज़ बता रहा हूँ, जब तक आप training पे ना पहुंच जाए तब तक होता है ना शादी ब्याह ये सब के चक्कर में ना पड़े, training आप एक महीना कर लें, क्योंकि कोई भरोसा नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए आप अपने उत्साह को बचा के रखिए, संभाल के रखिए। मेरा यही है, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। जब आप training में एक महीना काट लें उसके बाद अपनी चीज़ें एक्सप्रेशन जाहिर कीजिए, तब तक आप अपनी चीज़ों को थोड़ा समझ रहे हैं, सरकारी नौकरी है तो टाइम लगता है, और एक बार हो जाती है तो परमानेंट हो जाती है, तो ऐसा वाला सीन है। तो थोड़ा कुछ दिन और पेशेंस बचा कर रखिए। अब मैं आपको बताता हूँ जो लोग फिट अनफिट हैं, ठीक है। देखिए ये नौ तारीख का है, वाराणसी ज़िले में री मेडिकल हुआ था, जिसमें वाराणसी ज़िले में सात लोग अनफिट हुए हैं। मेरठ ज़िले में दो एब्सेंट थे, दो अनफिट हुए हैं, और कानपुर ज़िले में एक बंदा एब्सेंट है और दो अनफिट हुए हैं। तो ये था video. और आपको training कितने सेंटर हैं आपको video दिख रहा होगा यहाँ पे, और training में क्या क्या फैसिलिटी, डेली शेड्यूल सब कुछ है, आपको video दिख रहे होंगे, तो आप जरूर उनको जाके देखिए, आप लोग के लिए बहुत हेल्प होगी। तो मिलते हैं किसी और video में। जय।